नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या समाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में विद्यालय स्वास्थ्य अभियान शुरू। राज्य के स्कूली विद्यार्थियों को बेहतर स्वास्थ्य मुहैया कराने के लिए स्कूली स्तर पर विशेष जांच अभियान शुरू किया गया है। इसमें सरकारी और सरकारी सहायता प्राप्त विद्यालयों के कक्षा छः से लेकर बारह तक के विद्यार्थी चिन्हित किए गए हैं। स्वास्थ्य विभाग ने इसके लिए इक्कीस लाख चौरानवे हज़ार एक सौ छः किशोरी किशोरियों को चिन्हित किया है, जिसमें दस लाख पंद्रह हज़ार चार सौ सात किशोर और ग्यारह लाख अठहत्तर हज़ार छः सौ निन्यानवे किशोरी शामिल हैं। अभियान को संचालित करने के लिए डीसी और सिविल सर्जन को जिम्मेदारी दी गई है। इससे संबंधित निर्देश स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने सोमवार को दिया है। अभियान तीन चरणों में संचालित होगा। प्रथम चरण में आरोग्य दूत और शिक्षकों द्वारा जांच की जाएगी। वहीं चिन्हित किशोर किशोरियों को द्वितीय स्तर की जांच के लिए रेफर किया जाएगा। द्वितीय चरण में मोबाइल हेल्थ टीम में शामिल डॉक्टर जांच करेंगे और परामर्श देंगे। इसके बाद आवश्यकता के हिसाब से बड़े अस्पताल में रेफर किया जाएगा। यूपीआई आईडी पर पाँच सौ एक हज़ार रुपये मिले तो हो जाइए सावधान। साइबर अपराधी ठगी के नए नए तरीके अपना रहे हैं। एटीएम कार्ड एक्सपायर होने, केवाईसी जमा नहीं करने के नाम पर ठगी के बाद लोग अलर्ट हो गए हैं। इसलिए साइबर अपराधी हमेशा ठगी के नए नए तरीके का इजाद करते रहते हैं। बता दें, अभी साइबर अपराधी गूगल पे और अन्य यूपीआई आईडी पर पाँच सौ और एक हज़ार रुपये भेजकर उसे वापस करने के नाम पर लोगों से ठगी का प्रयास कर रहे हैं। अगर आपने रुपए वापस किए तो चंद ही मिनटों के अंदर आपका खाता खाली हो सकता है। बता दें, जाल में फंसने के लिए भेजते हैं खाते में एक हज़ार रुपये। वहीं रुपए भेजने के बाद उन्हें कॉल करते हैं कि गलती से उनके गूगल पे अकाउंट में उन्होंने एक हज़ार रुपये भेज दिए हैं, उसे वापस कर दे। साइबर मामलों के एक अधिकारी ने बताया है कि यदि गूगल पे पर कोई भी आपको रुपया भेजता है और वापस मांगता है तो उससे कहें कि वह अपनी पूरी पहचान बताकर आकर कैश ले जाएं। विनोद सिंह चुने गए सर्वश्रेष्ठ विधायक। सर्वसम्मति से माले विधायक विनोद सिंह को सर्वश्रेष्ठ विधायक चुना गया है। Jharkhand विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो के आवासीय कार्यालय में मंगलवार को विधायी उत्कृष्ट पुरस्कार चयन समिति की बैठक में यह निर्णय हुआ। इन्हें Jharkhand विधानसभा के स्थापना दिवस पर 22 नवंबर को सम्मानित किया जाएगा। इनके अलावा कपिलेश्वर प्रसाद स्मृति उत्कृष्ट विधायक कर्मी सम्मान के लिए पदाधिकारियों का चयन किया गया है। इसमें संयुक्त सचिव धनेश्वर राणा, निजी सहायक अमित कुमार दास, चालक Hemant कुमार चौरसिया, अनुसेवक अजीत कुमार नारायण व वरीय सचिवालय सहायक अनावरुल हक अंसारी शामिल हैं।
Jharkhand में सूखा राहत योजना पोर्टल की शुरुआत। Jharkhand के स्थापना दिवस समारोह में तिहत्तर सौ दस करोड़ रुपए की योजना का उद्घाटन व शिलान्यास हुआ है। मोराबादी मैदान में 15 नवंबर को आयोजित मुख्य समारोह में इस मौके पर सरकार ने तीन नीतियां लॉन्च की है। तीन योजनाओं की भी शुरुआत की गई। किसानों को राहत देने के लिए सूखा राहत योजना के लिए पोर्टल की शुरुआत की गई। वहीं 945 लोगों को नियुक्ति पत्र भी दिया गया। मौके पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन व अन्य अतिथियों ने सांकेतिक रूप से कुछ लोगों को नियुक्ति पत्र दिया। मौके पर Ranchi सदर अस्पताल परिसर में 500 बेड के अस्पताल का उद्घाटन भी किया गया है। राज्यपाल रमेश बैस का स्थापना दिवस समारोह में न होना चर्चा का विषय। Jharkhand स्थापना दिवस को लेकर आयोजित समारोह में राज्यपाल रमेश बैस का शामिल नहीं होना राजनीतिक हलकों में चर्चा का विषय बन गया है। राज्य सरकार द्वारा मोराबादी मैदान में स्थापना दिवस समारोह के लिए छपे कार्ड में राज्यपाल रमेश बैस को मुख्य अतिथि बनाया गया था, लेकिन राज्यपाल समारोह में नहीं पहुंचे। बताया जाता है कि स्थापना दिवस समारोह में शामिल होने के लिए मुख्यमंत्री व्यक्तिगत रूप से पूर्व में निमंत्रण देने राजभवन नहीं पहुंचे थे, बल्कि रविवार रात साढ़े आठ बजे मुख्यमंत्री ने राज्यपाल को फोन कर समारोह में शामिल होने का आग्रह किया। आयोग द्वारा सदस्यता के मामले में सीएम द्वारा हाई कोर्ट में याचिका दायर होने से भी राज्यपाल नाराज हैं। Jharkhand के यूपीए विधायकों को Ranchi के पास ही रहने का निर्देश। बदली राजनीतिक परिस्थितियों को देखते हुए सत्ता पक्ष अलर्ट है। 17 नवंबर को मुख्यमंत्री से ईडी पूछताछ करेगा। मुख्यमंत्री को ईडी कार्यालय बुलाया गया है। सत्ता पक्ष ने अपने विधायकों को राजधानी या उसके आसपास ही रहने को कहा है। विधायकों से कहा गया है कि वे राज्य से बाहर न जाएं और सूचना पर तुरंत राजधानी पहुंचे। इधर कांग्रेस के मंत्री आलमगीर आलम, बन्ना गुप्ता, प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर, विधायक प्रदीप यादव, दीपिका पांडे, अनूप सिंह सहित कई विधायकों और नेताओं को महाराष्ट्र के औरंगाबाद जाना था। कांग्रेस नेताओं ने भी अपना दौरा रद्द कर दिया है। Jharkhand में पैदल जांच के लिए जा रही प्रसूता का रास्ते में हुआ प्रसव, नवजात की मौत। शेख भिखारी मेडिकल कॉलेज व अस्पताल में दो हफ्ते के भीतर दूसरे नवजात बच्चे की मौत हो गई है। दोनों ही नवजातों की मौत का तरीका बिल्कुल एक जैसा है। घटना मंगलवार की है। अस्पताल में भर्ती गर्भवती को स्ट्रेचर या व्हील चेयर नहीं मिली। परिजन उसे पैदल ही अल्ट्रासाउंड जांच के लिए ले जा रहे थे। इसी दौरान प्रसव हो गया। वह जमीन पर गिरने से बच्चे की मौत हो गई। इस मामले में अस्पताल प्रबंधन का कहना है कि समय से पहले प्रसव होने के कारण बच्चे की मौत हुई है। बोकारो में 8 दिसंबर से राज्य स्तरीय बाल विज्ञान का आयोजन। राष्ट्रीय विज्ञान प्रौद्योगिकी एवं संचार परिषद विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग भारत सरकार की ओर से प्रायोजित राज्य स्तरीय बाल विज्ञान व बाल अधिकार कांग्रेस का आयोजन इस वर्ष साइंस फॉर सोसाइटी Jharkhand द्वारा आगामी 8 से लेकर 10 दिसंबर तक नगर के सेक्टर 4 स्थित दिल्ली पब्लिक स्कूल में होगा।
इस वर्ष बाल विज्ञान कांग्रेस का मुख्य विषय स्वास्थ्य और कल्याण के लिए पारिस्थितिक तंत्र को समझना तथा बाल अधिकार कांग्रेस के लिए पर्यावरण संरक्षण का अधिकार रखा गया है। प्रदेश स्तरीय इस बाल विज्ञान एवं बाल अधिकार कांग्रेस में Jharkhand के सभी 24 जिलों से चयनित किए गए प्रतिभागी शामिल होंगे। पंकज मिश्रा की जमानत पर सुनवाई 22 नवंबर को। मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपित मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा की जमानत याचिका पर सुनवाई अब 22 नवंबर को होगी। ईडी की विशेष अदालत में सुनवाई के दौरान पंकज मिश्रा के अधिवक्ता की ओर से कुछ दस्तावेज कोर्ट के रिकॉर्ड में लाने के लिए समय की मांग की गई थी, जिसे अदालत ने स्वीकार कर लिया है। अब इस मामले में अगली सुनवाई 22 नवंबर को निर्धारित की गई है। बता दें कि पंकज मिश्रा पर ईडी ने एक हज़ार करोड़ रुपए अवैध खनन के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग करने का आरोप लगाया है। इस मामले में उनके खिलाफ चार्जशीट भी दाखिल कर दी गई है, जिसके बाद उनकी ओर से याचिका दाखिल कर जमानत की गुहार लगाई गई है। लोहरदगा के युवक की गोली मारकर हत्या, सड़क जाम। Jharkhand के लोहरदगा जिले के कुड़ू थाना क्षेत्र के लक्ष्मी नगर में मंगलवार की देर शाम अज्ञात अपराधियों द्वारा गोली मारकर विकास साव नामक युवक की हत्या किए जाने के विरोध में स्थानीय ग्रामीणों ने सड़क जाम कर दिया। स्थानीय ग्रामीणों द्वारा कुड़ू थाना के समीप सड़क जाम कर दिया गया। इसके अलावा दो अन्य स्थानों पर भी जाम करते हुए मृतक के आश्रितों के लिए मुआवजा और नौकरी की मांग कर रहे थे। बता दें, सड़क जाम की सूचना मिलने के बाद थाना प्रभारी अभिनव कुमार, कुडू प्रखंड विकास पदाधिकारी मनोरंजन कुमार सहित अन्य पदाधिकारी और जनप्रतिनिधि मौके पर पहुंचे। Jharkhand में चढ़ा राजनीति पारा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पूछताछ के लिए ईडी ने 17 नवंबर को क्षेत्रीय कार्यालय में बुलाया है। इससे पहले बुधवार से Jharkhand का राजनीतिक पारा चढ़ेगा। मंगलवार को इसके संकेत मिले हैं, जब शाम में स्थापना दिवस समारोह से वापस लौटने के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपने आवास में सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा के विधायकों को तलब किया। आनन फानन में एक दर्जन से अधिक विधायक पहुंचे। इस दौरान मुख्यमंत्री संग उनकी मंत्रणा हुई। बैठक के बाद मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि भाजपा की मंशा कामयाब नहीं होगी, सरकार अपना कार्यकाल पूरा करेगी। बैठक के संदर्भ में कहा गया है कि यह चलता रहता है, कुछ खास बात होगी तो बताया जाएगा। कोहरा को देखते हुए एक दर्जन ट्रेन रद्द करने का निर्णय। ठंड के मौसम में कोहरा का असर दिखने लगा है, जिसके मद्देनजर पूर्व रेलवे ने ट्रेनों के परिचालन में बदलाव करने का निर्णय लिया है। पूर्व रेलवे हावड़ा द्वारा जारी सूचना के तहत एक दर्जन ट्रेनों को रद्द करने का निर्णय लिया गया। वहीं आठ ट्रेनों का फेरा घटाते हुए चार ट्रेनों की दूरी को कम किया गया है। जारी सूचना के तहत शुक्रवार को चलने वाली झांसी कोलकाता एक्सप्रेस और रविवार को चलने वाली कोलकाता झांसी एक्सप्रेस दिसंबर, जनवरी व फरवरी माह में रद्द रहेगी। धन्यवाद।